अब आज इस वीडियो में आज आप लोगों को बिल्डिंग ड्रॉइंग यह बिल्डिंग करेंग बनाने जा रहा हूं तो इसके लिए मैंने आपको पहले से ही क्वेस्टिन लिखा हुआ है और एक लाइन प्लान दिया हुआ है चलिए question को पहले देखते हैं question ये है draw the plan and elevation bracket में section section line अभी मैं खीश दूँँग जहां से हमें उसका elevation का बनाना हुआ है और building from given line plan ये आपको एक line plan दिया गया है इस line plan के according आपको plan और elevation section इसका बनाना है ठीक है elevation अभी हो सकता इस video में न बताओ मैं आपको क्योंकि पूरा time इसमें plan में लग जाएगा तो पहले हम लोग plan सीख लेते हैं उसके बाद elevation के लिए मैं अगले वीडियो में आपको बता दूँगा तो आज इस वीडियो में हम लोग plan सीखेंगे ये line plan दिया गया है इस line plan के according हम यहाँ पर इसका plan बनाएंगे टॉप बियू बनाएंगे बिल्डिंग का thickness of all wall 30 cm यहाँ पर जो thickness दिया गया है वो सभी wall का thickness 30 cm दिया गया है assume data if required यादि कोई data का आपको required है तो आप उसे assume कर सकते हैं तो देखिए सबसे पहले building बनाने से पहले हमें ये check करना होता है कि यहाँ पर जो हमें line plan दिया गया है इनके जो dimension दिये गया है ये dimension जैसे 4 into 3 meter का bedroom दिया गया है 4 into 3 का यहाँ पर दिया गया है 3 into 3 का store room दिया गया है 3 by 3 का kitchen दिया गया है तो ये जो यहाँ पर इनका जो dimension दिया गया है size दिया गया है ये size किस form में लिखा हुआ है ये h into v में है या v into h में है h into v या v into h में है सबसे पहला number हमें यही check करना होता है कि जैसे मालेजिए 4 by 3 meter है तो ये 4 by 3 h का मतलब होता है horizontal और v का मतलब होता है vertical तो ये 4 meter यहाँ से लेकर यहाँ तक का length है और 3 meter ये है या ऐसे भी हो सकता है कि 3 meter यहाँ से लेकर यहाँ तक है और 4 meter आपका ये है तो ये आप question में जरूर चेक करेंगे इस चीच को सबसे पहला number हमें question में यही चेक करना होता है इसके लिए हम क्या काम करेंगे 2-3 room को देख लेंगे उससे हमें पता चल जाता है तो यहाँ पर चलिए देखते हैं ये 4 meter है आपका पहले हम h into v कुछ चेक करते हैं कि क्या h into v में है चलिए पहले वाले को horizontal length मान लेते हैं तो 4 meter आपका ये है 4 meter आपका ये है 8 meter ये पूरा है आपका यहाँ पर चेक किजिए 3 meter ये हो गया 3-3-6 meter बीच वाला नहीं दिया गया तो 2 meter हो सकता है यह यह हमें h into v में ही होगा एक बार v into h में चेक कर लीजिए पहले वाले को vertical दूसरे वाले को horizontal मान लीजिए चलिए दूसरे वाले को horizontal मान लीए इस 3 को मान लीए यहां से लेके यहां तक है तो 3 meter ये हो गया और ये वाला 3-3-3-3-6 meter ये हो गया पूरा और जब यहां बात आती है तो 3 meter यहां और 3 meter यहां 6 meter ये दोनों लूम मिलके 6 meter हो रहा है यहां पर ये पूरा 6 meter था तो ये बीच का length कहां गया इसका मतलब है कि v into h में नहीं बलकि h into v में है यानि पहला length horizontal है और दूसरा length vertical है इसको देखके भी पता चलता है कि यहां से यह length जादा दिया गया यह length कम दिया गया नहीं पहला length यह 4 meter होगा यह 3 meter होगा आपका तो पहली बात तो यह होगी दूसरी बात scale लेने की बात आती है आपको scale लेना आना चाहिए जब तक आप scale नहीं ले पाएंगे तो तक question solve नहीं कर पाएंगे ठीक है चलिए scale लेते हैं scale आप 150 का ले सकते हैं 130 का ले सकते हैं 120 का ले सकते हैं scale आपके पास जो भी drawing seat है उसके according आपके area में आपका बन जाना चाहिए वही scale हम लेके चलेंगे scale में लेने का सबसचा दरिया क्या है यह जो भी यहाँ पर size दिया गया है इनको आप centimeter में बना लेंगे चलिए मैं scale लेता हूँ यहाँ पर 150 का चेक करते हैं लेकर के 150 का लेकर चलते हैं तो यह जितना भी यहाँ पर length दिया गया है उन length को पहले आप centimeter में बना लेंगे centimeter में बनाने के बाद 50 से डिवाइड कर देंगे आप जो आएगा उतना लिंद आप यहां पर ड्रॉ करेंगे ऐसा क्यों मैं स्किल में चेंज कर लहा हूं क्योंकि देखिए अब आपका बेड रूम है 4 मीटर वाई 3 मीटर का यह मीटर में है अब एक इस पूरे रूम को पूरे बिल्डिंग को आप इस छोटी सी ड्रॉइंग सीट में बनाएंगे तो कैसे बना पाएंगे इसके लिए आपके पास जितने साइज का बिल्डिंग है उतने ही साइज का आपके पास ड्रॉइंग सीट होना चाहिए तभी तो आप बना पाएंगे बट हमारी ड्रॉइंग सीट तो बहुत छोटी सबस्क्राइब करेंगे किसी करेंगे सब्सक्राइब selv चोटीजी बिल्ण करेंगे ऌहां पे रॉड्ट को इसे मैं आपको बता दो ॓ पुरा सा कैसे लेंगे मालेजे 150 का इसके लगर आप ले रहे हैं तो कैसे लेंगे मालेजे 4 मीटर लंबी लाइन खीचनी है आपको अब मैं आपको स्केल लेना सिखा रहा हूं पहले 4 मीटर को मालेजे 150 का आपने स्केल लिया है तो 4 मीटर हमारा एक्च्वल लेंथ हो गया बड़ जब ड्रोइंग सीट पे हम पैंसिल से ड्रो करेंगे तो कितनी लंबी लाइन खीचेंगे हम इससे पहले आप सेंटी मीटर में बनाएंगे तो 400 सेंटी मीटर हो गया और 50 से डिवाइट करना है हमेंसा आपको यह ध्यान लखना है यह कैंसल करना कितना हो जाएगा आठ सेंटी मीटर लंबी लाइन खीचेंगे आप यानि फोर मीटर लंबी लाइन को आठ सेंटी मीटर लंबी लाइन खीचेंगे आप बट उसे बोलेंगे फोर मीटर यहां हमेशा फोर मीटर ही सो करेंगे हम बोलेंगे भी चार मीटर लंबी लाइन है बट हम ड्रॉ कितना करेंगे आठ सेंटी मीटर चलिए म तो तीन दुना 6 cm लंबी लाइन आपको खीच नहीं है ऐसी मालेजिए 5 मीटर को आपको चेंज करना है तो 5 इंटू 100 cm में हो गया और डिवाइड बाइ 50 तो कैंसल करेंगे यह दो आजाएगा 5 दुना 10 cm तो एक बात तो मुझे समझ में आ रहा है कि अगर आप 150 का स्केल लेते हैं तो जस्ट डबल हो जा रहा है देखिए 3 दुना 6 cm, 4 दुना 8 cm, 5 दुना 10 तो क्यों न हम 150 का स्केल में लेके बना लेते हैं बुरे इस प्लान को 150 के स्केल में चलिए बनाते हैं जस्ट आपको डबल कर देना होता है तो यह आपको स्केल समझ में आ गया चलिए बनाते हैं अब एक चीज़ आप और ध्यान देंगे आपको ध्यान क्या देना है कि यहाँ पर यह जो भी साइस दिया गया है विल्डिंग का वो वाल के अंदर से अंदर का लेंथ दिया जाता है इस लेंथ में जो दिवार का थिकने से वाल की मुटाई है वो इसमें नहीं दिया गया है वो आपको अलग से अपने से लेना है तो यह जो भी रूम दिये गये हैं वो वाल के अंदर से अंदर का लेंथ जैसे चार बाई तीन मीटर का रूम है अगर आपका यह यहां से लेकर यहां तक की लेंद हम निकाल लेते हैं यह पूरा लेंद कैसे निकालेंगे देखी 4 मीटर तो आपका यह हो गया ठीक है चलिए देखते हैं 4 मीटर आपका यहां से यहां तक हो गया 4 मीटर प्लस यहां से यहां तक का लेंद कितना है 4 मिटर, हम क्या काम करने जा रहे हैं मैं आपको बता दू, मैं सबसे पहले boundary wall बनाना चाह रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि बहुत जल्दी से easily बन जायना है building हमारा तो यहां से लेकि यहां तका length कितना है? 4 मिटर, यहां से लेकि यहां तका length कितना है? क्योंकि यह दोनों आप मीटर में लिए हुए है तो 0.30 एक दिवार की मौटाई है 30 cm कितने दिवार हैं आपके? 1, 2, 3, तो 3 का multiply कर लीजिए तो कितना हो जागा आपका? 4, 4, 8, 8, 9 यहां से लेकि यहां तक कि जो लंबाई आपका पूरा आ गया वो 8.9 मीटर लंबी लाइन आ गया अब आप इसको इसकल में चेंज कीजिए जब इसकल में चेंज करेंगे तो जस्ट डबल कर दीजिए या तो मैंने आपको बताया ना 8.9 इंटू 100 डिवाइट बाई 50 करेंगे 50 दुना 100 9 दुना 18 17.8 cm लंबी लाइन आपका आगया यहां से यहां तक पूरा पर हम क्या काम करेंगे चलिए बनाते हैं स्टार्ट करते हैं 17.8 cm लंबी लाइन हमें खीचना है 17.8 आप मिने डॉफ्टर में देखते रहेंगे ध्यान से मैं किस तरीके से मिजर्मेंट करता हूँ मैं आज आपको बता आप बिल्कु बना के बताऊंगा और इसी तरह आपको बनाना भी है ठीक है 17.8 देखे यह 17 है 17.8 का मतलब है जो छोटे वाले वो दिये गए वो एक एक मिली मीटर के हैं आपके और 17 सेंटीमीटर यहां तक आ गया तो देखेंगे तक यहां आपको बनाना भी है बनाना भी हैं यहां है और एक 8 अवल ले लिजिए यानी 18 में से 2 कम कर दीजिए यह 17.8 हो गया आपका यह लाइन हो गया आपकी 17.8 बट हम इसे कितना बोलेंगे जो एक्चुल आया था 8.9 मीटर इसे हम बोलेंगे 8.9 मीटर ही बोलेंगे चलिए इसके लेंद को सो कर दीजिए यहां पर इस को दिखा भी देते हैं जैसे मैं ड्रोइंग बना रहा हूं बिल्कुल ऐसे ही आप भी बनाएंगे यहां पर कितना आगया अपना 8.9 मीटर लिखेंगे एक्चुल बट हम इस केल में करने के बाद इतनी लंबी लाइन खीचेंगे और परियां से एरो बनाएंगे देखने में अच्छा लगना चाहिए एरो पर भी से ध्यान देंगे आप ऐसा नहीं बना देंगे कि बहुत मोटा सा या बहुत छोटा इस तरीके से नहीं जैसे मैं बना रहा हूं बिल्कुल ऐसे ही आप बनाएंगे आप इससे भी अच्छा बना सकते हैं अब चलिए इसके हाइट की कैलिकुलेशन करते हैं कितना है इसके हाइट के अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा देखिए अब इसका हाइट यह तीन मीटर है थ्री मीटर प्लस यह हाइट थ्री मीटर प्लस यह हाइट दो मीटर दो मीटर तीन तीन छे दो आठ प्लस व वाल दो तीन चार वाल है तो फोर इंटू पॉइंट थ्री यह हो जगा तीन तीन छे दो आठ नाइन पॉइंट टू आ गया इसको स्केल में चेंज किजिए इंटू सो डिवाइड बाइ फिप्टी पचास दूना सो दो दूना चार नो दूना अठार एटीन पॉइंट फोर आपका तो एटीन पॉइंट फोर सेंटी मीटर लंबी लाइन आप खींचेंगे एटीन पॉइंट फोर जब भी आप डॉफ्टर यूज करते हैं तो जो आपने लाइन खींचा हुआ आना या तो सीट के पैरलल हमेशा बनाएंगे ऐसे मिला लिया कीजिए ठीक है ऐसे मिला आने के बाद आप इसको डॉफ्टर को कस देंगे इसी के पैरलल जिससे हमारा बन जाएगा यह तो यह फिफ्टीन सेंटीमीटर तो आपका यह हो गया देखिए हमें कि इतना देना 18.4 तो 3.4 ओलने लिजिए यह 3.4 ठीक है इदर हमें कितना आना है 17.8 गया गया है इनको मिला लिजी कि मिली टॉफ्टर में काफी एरर होते हैं जिसके वर इस लाइन तिरिच्छी के बन सकती है आपका तो एक काम करते हैं इसको ऐसे इसके पैरलल हमने ऐसे सेट किया कि आपके पास ड्वाइंग बोर्ड अच्छा सा है और ड्वाइंग बोर्ड पर सीट को आप रखके करेंगे तो आपका जल सही बन जाएगा इसमें एडर आ रहा है आप तो इदने में सीखे जाएंगे एक चल में यह ड्रॉप्टर ठीक से सेट नहीं हो पाया है जिसके वज़ें से प्राव्लम हो रहा है तो अच्छा आपको पूला दीख भी नहीं रहा है कामकति स्लैंग को मैं यहां पे माल ले रहा हूं चलिए यहां पे ठीक है अब आपको क्लियर हो जाएगा लोपे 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 अब आपको दिख गया ठीक है जूम कर लेते हैं चली यहां पर आपको तो समझ में आना चाहिए इस पेस बुड़ा सो नहीं हो पा रहा है अब क्या करना इसके बाद इसके बाद हमें करना यह है कि इस वाल का थिकनिस 30 सेंटीमीटर है तो 30 सेंटीमीटर को इसकेल में चेंज करेंगे नहीं आप तो जस्ट डबल कीजिए 60 साथ आ जाएगा फिर यहांनी 0.6 सेंटीमीटर आ जाएगा 30 cm को इसले में जब आप चेंज करेंगे देखिए 30 cm इंटु दिवाइड बाइ 50 के वो cm में ही और लेड़ी तो यह आपका जाएगा 0.6 cm तो यहाँ पर तो 0.6 cm का मतलब 6 mm होता है तो 6 mm जो है आप यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे अंदर लेंगे क्योंकि हमने इसको लेड़ी ठिकनेश जो है इंक्लिवड कर दिया हुआ है ठीक है इधर से भी 6 mm ले लिजिए उपर से भी 6 mm हमने ये boundary wall बना दिया पूरा टोटल boundary wall बना दिया boundary wall जो भी बनता है अब चलिए bedroom की बात करते हैं तो bedroom का जो size है 4 भाई 3 मीटर है तो vertical length कितना है देखिए 3 meter है तो 3 को scale में change करेंगे तो 6 cm आ जाएगा अब ये 6 cm अब आपको ये ध्यान देना है कि wall के अंदर से अंदर का लेंगे क्योंकि ये जो size दिया गया है ये दिवार के अंदर से अंदर का दिया गया है तो 3 दुना 6 तो 6 cm के जो है आप इसे नीचे की तरफ लेंगे line ये यहां से 6 measurement कर लिजीए कहाँ आएगा ये 6 आगया आपका 6 cm अब इसका जो दिवार बनाएंगे वो अंदर नहीं बाहर बनाएंगे क्यों क्योंकि हमें 6 cm पूरा wall के अंदर से अंदर का चाहिए ही चाहिए तो इसके जो wall का थिकनिस बनाएंगे हम बहुत से बाहर से बना लेंगे यहां से ठीक है अब यहां पर bedroom इसका लेंद कितना दिया गया चार मीटर चार को इसकल में चेंज कीजिए कितना जाएगा 8 cm तो यहां से measurement कीजिए 8 यह line हो गया आएगा आठ सेंटीमीटर ही हो गया अब इस wall का इसका जो दिवार बनाएंगे वो बाहर से बनाएंगे क्यों कि हमें अंदर से अंदर का चाहिए तो यह 6 mm मोटी wall हो गया अब 6 mm मोटी wall हर जगहां बनाना है क्योंकि 30 cm को मैंने स्किल में चेंज किया तो वो 6 mm आ गया था यह आपका बन दिया बेडरूम फोर मीटर इंटू 3 मीटर यहां पर भी आप बेडरूम आपका है यह बेडरूम फोर मीटर इंटू 3 मीटर अब इसके निचा जाएए यह आपका कीचन है कीचन का भी हाइट 3 मीटर स्टोरियूम का भी हाइट 3 मीटर है 3 मीटर को इसकल में आप चेंज किजिए तो कितना आ जाएगा 6 cm आ जाएगा तो 6 cm आप वाल के नीचे सनापेंगे यह होगा 6 cm आपका अब इसकी जो दिवार बनाएंगे वो नीचे बनाएंगे हम क्योंकि हमें 6 cm वाल के इन टू इन चाहिए है यह हमारा जो 6 cm है वो यहां से लेके यहां तक होना चाहिए अब इस कीचेंग का जो यहां की लंबाई है कितना हो लिजन्टिलियन के ना 3 मीटर है वो भी 6 है तो यहां से 3 दूना 6 नाप लेंगे यहां पर आ गया अब इसका जो वाल बनाएंगे इसका जो वाल बनाएंगे वो बाहर बनाएंगे हम एक काम और कर लेते हैं यहां जो मैंने 3 मीटर लिखा हुआ है न इसे आप 5 मीटर मान दीजिए होरिजन्टिलि लेंथ क्वेस्चन में इसको डाई कर दीजिए डाई इंटू 3 मीटर इसे भी डाई कर दीजिए तो डाई दूना कितना हो जाएगा पांच यह पांच पर लाइन आ जाएगा आपका अब इसका वाल बनाएंगे बाहर से बाहर बनाएंगे अब आप इधर से स्टोर्लूम बनाएंगे तो इसका भी लेंथ कितना है डाई मीटर डाई दूना कितना हो जाएगा पांच यह पांच है पिर इसका सिक्स एमें वाल बनाएंगे तो यह आपका हो गया स्टोर्लूम तो पॉइंट फाइव इंटू थिली मीटर यह हो गया कीचन तू पॉइंट फाइव इंटू थिली मीटर नीच आपका यह स्पेस है दो मीटर वाइड का अब इसके बाद क्या करेंगे हम इसके बाद हम डोर और विंडो लगाएंगे सब जगा हमें मालूम है जब हम डोर को ऊपर से देखते हैं तू पॉप यू से लेखते हैं तो क्या होता है कि वो हमें डोर का जो है बृत वही दिखाई देता है उसका डेप्ध हमें दिखाई नहीं देता है तो यहां पर आपको डोर का विध माल लेना परेगा दो टाइप का डोर यूज कीजिए कीचन और स्टोर रूम के कम बृत वाला यूज कीजिए बाकी बेड्रूम में ज्यादा वाला तो एक तो डीव मान लीजिए डी को कितना मान लेते हैं डीवन मान लीजिए डीवन 1.2 मीटर इन्टू 2.1 मीटर ये एक स्टेंडर्ड थिकनेस एक स्टेंडर्ड साइज आफ दोर में लिख दे रहा हूं डीटू जो हमें कीचन स्टोरूम में लगाना है वन मीटर इन्टू 2.1 मीटर अब देखिए डीवन का मतलब है कि 1.2 मीटर उसकी बृत है दरवाजे की और उसकी हाइट है 2.1 मीटर अब डीटू वहाँ पर लगा दीजिए इसका बृत थोरा सा हम कम कर दिये हैं एक मीटर बा में देखेंगे बिल्डिंग को तो उपर से देखने पर दरवाजे की केवल केवल हमें उसकी बृत दिखाई देगी उसकी हाइट दिखाई नहीं देगा तो 1.2 को आप स्केल में चेंज कर लीजिए क्या हो जाएगा 1.2 अगर आप स्केल में चेंज करते हैं तो क्या हैगा देखिए 1.2 को इसकेल में चेंज करेंगे इंटू 100 सेंटीमीटर डिवाइड वाइड फिप्टी दो 2.4 आगे जस्ट डबल करना होता है तो 2.4 सेंटीमीटर लंबी हमें जो है डोर बनानी है यहनि 2.4 का जो है बृत का बनाना है बेडरूम में और कीचन के लिए क्या हो करना क्या है उतनी दूरी आप उसको इरेज कर दीजिए 2.4 यह आ गया मान लो आपका यहां तक आ गया यह है ठीक है यह आ गया आपका 2.4 इतना दूरी हम क्या करेंगे इसे हम मिर्यज कर लेगे जहां भी आप दरौजा लगाएंगे ध्यान दीजे जब भी आप डोर लगाएंगे न तो हमेशा मैंने इस वाल के टच में जिससे यहां पे हम दरौजे को जब ओपन करेंगे न तो यह दरौजा अंदर के तरफ से जा करेंगे इस दर्वाजे से चिपक जाएगा और ऐसा नहीं करेंगे दर्वाजे को मिदर खोलेंगे तो यह स्पेस हमारा कवर करेगा हमेशा एक जो राइट एंगल पर वाल होती है उसके बगल में ही लगाने चाहिए दर्वाजा कभी भी बीच में लगाई जाती है यहां भी आप लग जाए से ठीक से थोड़ी एदर आ गया है उसमें जब अगली बार में बनाऊंगा जिसमें आपको प्लान एलिवेशन दोनों बन जाएगा तो उसमें हम आपको सारी चीजे के लिए बिल्कुल बनाएंगे यह पहला लेक्चर है तो आप इसको इस तरीके ऐसी समझिए ठीक ह आपके लिए लिए दो आपको क्या लिखना है बस डी वन लिखना है बगल में आपने साइज एक टेबल बना दीजेगा वहां से आपको समालुम चल जाएगा किसी को भी कि हाई यह साइज यहां पर यूचच किया गया यह डीवन यह डीवन आपका हो गया है अब कीचन के के लिए आप यहां से दे दीजिए यहां पर देंगे यह दोनों पास-पास में यह झाएंगा थुछन के लिए कि पर दे दीजिए दो है वन का डबल का रिंग कितना जाएगा दो आ जाएगा और इस इस टोरूम के लिए यहां से दे दीजिए आप उपर से दे दीजिए क्यों दे रहे हैं यहां पर मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि यहां पर हम जो एंटरेंस डोर देंगे वो यहां पर कि आपने किचन बना दिया तो यहां दरवाजी नहीं लगा सकते यहां पर हमें दरौजा लगाना होगा तो यहापका यहाँ पर D2 हो गया यहाँ पर भी आपका D2 हो गया अब यहाँ पर भी एक दर्वाचा लगा दीजी आप यहाँ पर 2.4 का गया गया दीवन लगा दीजीए में डोल है आपका यह यह ओपन इस्पेस में आप एक में गेट दे सकते हैं यहाँ पर आप में गेट दे सकते हैं तो में गेट के लिए थोड़ा सा ब्रित जादा ही रखिए दो मीटर का दे दीजीए दो दुना कितना हो जाएगा फोर आप आप ने में गेट दे दिया इसका नाम मैंने दे दिया डी डी का वैलू है दो मीटर इंटो 2.1 मीटर तो इस प्रकार आपके डोर लग गया है ठीक है अब आपको विंडो और लगाना है और आप कमपस के माद्यम से ये भी दिखा सकते हैं कि डोर किस डारेक्शन में ओपन हो रहा है ठीक है अब चाहूं तो यहां से कमपस रखके ऐसे आर्क टाइप बना के सो कर सकते हैं उसे मैं वीडियो में आपको दिखाऊंगा किस तरीके से करते हैं चले विंडो और लगा लेते हैं विंडो का साइज मान लेजिए डबलू यूज कीजिए वन मीटर इंटू 1.2 मीटर स्टेंडर साइज मैंने आपको यह बता दे रहा हूं अब एक मीटर इसका ब्रित है तो जैसे दोर की तरह विंडो में भी उसकी क्यों ब्रित दिखाई देगा तो एक मीटर का डबल करेंगे स्केल में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा दो आ जाएगा अब जहां जहां उचित है वहाँ वहाँ लगा दीजिए इस बेड्रूम की बात करें चलिए यहां पर लगा लेते हैं डोर के सामने लगा लिजिए वेंटिलेसन अच्छा होगा यहां पर लगा दीए दो यहां पर आ गया इसका तरीका क्या है कि आप बीच में सेंटर में दो लाइन ड्रॉआ कर लिजिए यह विंडो का सिंबल है डबलू हो गया यहां पर भी लगा लिजिए आप इस तरीके से ठीक है यह आपका डबलू हो गया अब इस कीचन की बात करें तो कीचन में विंडो नहीं लगाई जाती है कीचन में वेंटी लेटर लगाया जाता है उपर की तरफ तो मान लिजिए आपने 0.5 और 0.5 का ले लिया छोटा सा स्लैप के साथ उपर टॉप पे बि है इसको इस्केल में चैनजर करेंगे तो एक सेंतिमीटर आ जाएगा आपको यह हो गया भी बीच में दो सेंटर लाइन ब्लों कर लीजिए और जो मैंने आपको बताए वो चीज़ आप और कर सकते हैं इसमें कि आप जो है कमपस के माध्यम से आप कमपास से जो है सो कर सकते हैं कि किस डारेक्शन में हमारा डोर ओपन हो रहा है बाकी मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि उसका एलिवेशन कैसे बनाएंगे और ऐसे काफी टाइम लग जाता है इसको बनाने में चलिए हम कोशिश करेंगे कि अगले वीडियो में आपको प्लान और एलिवेशन दोनों हम आपको दिखा दें ठीक है कैसे सो करेंगे चलिए दिखा देते हम आपको यह वाला डूर मान जीजी आपको यहां सोपन करना है सेंटर पॉइंट पर रखीश को यहां देगां